गीता में स्पष्ट शब्दों में लिखा है, निराश न होना। गीता में स्पष्ट शब्दों में लिखा है, निराश न होना, कमजोर तेरा वक्त है, तू नहीं। जी हाँ, सभी को नमस्कार। नासुला नॉलेज यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, बिल्कुल सही बात है, कमज़ोर वक्त चल रहा है इसलिए निराश न होना। आप कमज़ोर नहीं हैं, आप अपनी मेहनत को लगातार रखिए। दोस्तों, HSSC पच्चीसी के आज के इस वीडियो इस वीडियो में हम फिर कवर करने वाले हैं 25 क्वेश्चनों की सीरीज, जिसमें 20 क्वेश्चन हरियाणा जीके के और 5 क्वेश्चन होंगे हरियाणा करंट अफेयर्स के। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन, हरियाणा में प्रेम निवास या कहें नीली कोठी कहाँ पर है? हरियाणा में प्रेम निवास या कहें नीली कोठी कहाँ पर है? ऑप्शन चार आपके सामने है, फतेहाबाद, अंबाला, रोहतक और जींद। दो सेकंड का समय आपके लिए। ओके, यहाँ पर फतेहाबाद, अंबाला, रोहतक और जींद में से करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा रोहतक। रोहतक में है प्रेम निवास या कहें नीली कोठी। सर छोटू राम जी का निवास, इसे ही नीली कोठी और प्रेम निवास का नाम दिया गया है। नेक्स्ट, हरियाणा में बलवान केदड़ी हवेली कहाँ पर है? हरियाणा में बलवान केदड़ी हवेली कहाँ पर है? Option A Farrukhnagar, B Narnaul, C Hodal, D Hansi. Okay, Balwan Kedri की हवेली। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन दोबारा हो जाएगा सी। कहाँ पर है? होडल में। होडल बोले तो पलवल में। नेक्स्ट, हरियाणा में सरस्वती पुत्र किसे कहा जाता है? कौन व्यक्ति है जिसे सरस्वती पुत्र के नाम से जाना जाता है? अमर राठी, सुरेश राय, आनंदपाल या Rajendra Kharkiya? Correct answer is Rajendra Kharkiya. इन्हें सरस्वती पुत्र के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, शरणवत किसका पुराना नाम है? शरणवत किसका पुराना नाम है या कहें प्राचीन नाम है? कुरुक्षेत्र का, नारनौल का, अंबाला का या भिवानी का? तो आपके हिसाब से क्या है करेक्ट आंसर? देखते हैं आपका 25 में से स्कोर कितना होने वाला है। तो सही आंसर है कुरुक्षेत्र। कुरुक्षेत्र का प्राचीन नाम है शरणवत। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट, राज्य का प्रथम हास्य कवि कौन था? हरियाणा का पहला हास्य कवि कौन था? उदय भानु हंस, सुरेंद्र शर्मा, मीर जाफर जट्टानी या फिर खुदा बख्श अहमद। जहां तक मेरा उम्मीद है कि आपने अभी तक जवाब दे दिया होगा, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Mir Jafar Jattani. ठीक है दोस्तों, ये थे हरियाणा के प्रथम हास्य व्यंग कवि। नेक्स्ट, हरियाणा का स्वर सम्राट किसे कहा जाता है? उदय भानु हंस, लक्ष्मीचंद, पंडित जसराज और कलन खां। उदय भानु हंस, लक्ष्मीचंद, पंडित जसराज और Kallan Khan. Correct answer is option number C, again Pandit Jasraj. इन्हें स्वर सम्राट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 57, राज्य गठन के दौरान विधानसभा की कुल संख्या, यानी कि विधानसभा की कुल सीटों की संख्या कितनी दोस्तों? हरियाणा विधानसभा में टोटल सीटों की कितनी संख्या थी जब एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा का गठन हुआ था पंजाब से अलग होके? ऑप्शन नंबर ए चौवन, साठ, पचपन या तिरपन। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को तो हरियाणा के अंदर विधानसभा की जो सीटों की संख्या थी या कहीं विधायक थे टोटल कितने स्टार्टिंग में बने थे दोस्तों? चौवन। कितने? चौवन, फिफ्टी फोर। अगर हम बात करें जो चुनाव हुए थे 1967 में, मार्च 1967 में 81 हो गई थी विधायकों की संख्या या कहें विधानसभा सीटों की संख्या। और वर्तमान में कितनी है? नब्बे। नब्बे कब किया गया? 1977 में। नेक्स्ट, हरियाणा का पहला तेल शोधक कारखाना कौन सा है? हरियाणा का पहला तेल शोधक कारखाना, option A Bapoli Panipat, B Behrampur Panipat, C Bas Lambi Panipat और डी है बाहोली गांव पानीपत। ए बापोली पानीपत, बहरामपुर पानीपत, बांसलांबी पानीपत और है बाहोली गांव पानीपत। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा हरियाणा का प्रथम तेल शोधक कारखाना कौन सा? बाहोली गांव पानीपत, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है यहाँ पे। ओके नेक्स्ट, और दोस्तों इसकी स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ अट्ठानवे में। नेक्स्ट, हरियाणा में कितने किलोमीटर के दायरे में एक संस्कृति मॉडल स्कूल खोला जाएगा? ये करंट का क्वेश्चन भी है और हरियाणा जीके के हिसाब से ये हमेशा क्वेश्चन चलता रहेगा। ठीक है दोस्तों, दस किलोमीटर, दो किलोमीटर और फिर दोबारा सी में दो किलोमीटर दे दिया है, यहाँ पे तीन किलोमीटर कर लीजिए और डी है one point three two kilometre. Okay, option number A दस, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। जो संस्कृति मॉडल स्कूल, इनका दायरा रखा गया है दोस्तों दस किलोमीटर। अगर हम बात करें प्राथमिक पाठशाला की तो उसका दायरा है one point one three kilometre. प्राथमिक पाठशाला यानी कि पाँचवीं तक का स्कूल। अगर हम बात करें आठवीं तक के स्कूल की दोस्तों तो उसका दायरा है one point five two kilometre. और दोस्तों अगर हम बात करें हाई स्कूल की तो उसका हरियाणा में दायरा कितना है? Two point two eight kilometre. Okay दोस्तों, और अब बात करें संस्कृत मॉडल स्कूल की तो उसका दायरा कितना कर दिया गया है? दस किलोमीटर में एक संस्कृत मॉडल स्कूल होगा ही होगा। नेक्स्ट, अगस्त्य ऋषि का संबंध किस स्थान से है? अगस्त्य ऋषि का संबंध हरियाणा में किस स्थान से है? कुबेर तीर्थ, आपगा तीर्थ, कपालमोचन तीर्थ या हंस हेडर तीर्थ? याद हो जब मैंने पिछली सीरीज के दौरान अगस्त्य ऋषि यानी कि ऋषि मुनियों से संबंधित स्थल बताए थे, उसमें ट्रिक याद कराई थी। अगस्त्य ऋषि का संबंध किस स्थान से है दोस्तों?
अगस्त बोले तो आठवां महीना, ठीक है। और संकट मोचन कौन? हनुमान जी। वो क्या करते थे दुश्मन को तोड़ मोड़ के उसकी आठ का बना देते हैं, उसके हाथ पैर को तोड़ मोड़ के उसका आठ का बना देते हैं, यानी कि अगस्त महीना संकट मोचन, हनुमान कपाल मोचन। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगस्त ऋषि का संबंध कहाँ से है? कपाल मोचन। कहाँ है? यमुना नगर में। नेक्स्ट, हरियाणा में पहली बार साहित्य अकादमी पुरस्कार कब दिया गया? साहित्य अकादमी पुरस्कार पहली बार कब दिया गया? दोस्तों ये दिया गया उन्नीस सौ इक्यानवे में, 1991 में। नेक्स्ट, हरियाणा में निम्न श्रेणी का लोहा किस जिले में पाया जाता है? हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़ या मेवात? हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़ या मेवात। अभी आपसे यहाँ पे ऑप्शन में दे दिया हिसार, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट करके आ जाएंगे बच्चे। लेकिन हमने पूछा क्या है, निम्न श्रेणी का लोहा कहाँ पाया जाता है? तो ये पाया जाता है तोशाम में। और तोशाम कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर बी भिवानी में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट, हरियाणा का सबसे बड़ा नेशनल हाईवे, हरियाणा का यानी कि हरियाणा में जो इंडिया का सबसे बड़ा नेशनल हाईवे है वो कौन सा है? N H, N H nine दो सौ छियासी किलोमीटर, एन एच एट दो सौ छियासी किलोमीटर, एन एच वन दो सौ छियासी किलोमीटर या एन एच टेन दो सौ छियासी किलोमीटर। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है आपके हिसाब से? एन एच नाइन दो सौ छियासी किलोमीटर। दिल्ली से बहादुरगढ़ होते हुए महम, रोहतक, अस्थल बहोर, हिसार, फतेहाबाद, सिरसा, दोस्तों डबवाली, कौन सा जाता है? एन एच नाइन। अगर ऑप्शन में एन एच नाइन ना हो तो एन एच टेन दिया होगा। क्यों? क्योंकि एन एच टेन का ही नया नाम क्या है? एन एच नाइन है, नेशनल हाईवे नंबर नौ, और लंबाई कितनी है? दो सौ छियासी kilometre. Next question number sixty four, HREDA यानी कि Haryana renewable energy development agency HREDA का मुख्यालय कहाँ पर है? दोस्तों मुख्यालय ये बाद में जानेंगे, लेकिन पहले जान लेते हैं इसकी स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ सत्तानवे में। तो ऑप्शन पलवल, फतेहाबाद, पंचकुला और जींद, इसका मुख्यालय हरियाणा का मुख्यालय कहाँ पर है? हरियाणा में। ऑप्शन नंबर सी फिर से करेक्ट हो जाएगा, यानी कि पंचकुला में। कहाँ पर है? पंचकुला में। नेक्स्ट, वृत्त दीपिका रचना के रचयिता कौन है? कौन सी रचना? वृत्त दीपिका, इस रचना के रचयिता कौन है? श्री राम शर्मा, अली बख्श, मिर्जा बेग या Sant Nischal Das? Option number D यहाँ पर दोस्तों सही है। अगर आपने इसको सही किया है तो आपने एक नंबर जीत लिया। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि संत निश्चल दास, आपका एक नंबर खरा खरा बन गया। इसी टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर छियासठ, किस मृदा को उदासीन मृदा कहा जाता है? अभी आप सोच रहे होंगे सर इस बार जो हरियाणा पुलिस का एग्जाम हुआ उसमें तो इस टाइप के कोई क्वेश्चन आए नहीं, उसमें तो बुक के बारे में कुछ पूछा ही नहीं। लेकिन दोस्तों अगर बुक में इसके बारे में उसमें नहीं पूछा तो अगले एग्जाम में पूछेंगे। वहाँ पर क्या किया, हरियाणा के जो जीके आती थी 22 नंबर की, इस बार कितने नंबर की दे दी? टोटली 10 नंबर की हरियाणा जीके और 10 नंबर की हरियाणा करंट अफेयर। कहने का मतलब है उसने जो करंट अफेयर एक या दो नंबर की देता था पूरा 10 नंबर की दे दी। अभी भविष्य में ऐसा हो भी सकता है और भविष्य में ऐसा नहीं भी हो सकता है, इसीलिए आपने दोनों माइंडसेट रखने हैं, हरियाणा जीके को भी डन करना है और करंट हरियाणा जीके को भी डन करना है। नेक्स्ट, किस मृदा को उदासीन मृदा कहा जाता है? बांगर मृदा, खादर मृदा, रेड लाल चेस्टनट मृदा या जलोढ़ मृदा? कौन सी मृदा है जिसे उदासीन मृदा कहा जाता है? उदासीन बोले तो जिसमें उपज कम होती है दोस्तों, ठीक है, जो रिएक्ट रिएक्शन कोई भी नहीं देती, किसके साथ? फसल के साथ। यह है लाल चेस्टनट मृदा, लाल चेस्टनट मृदा जो कि यमुनानगर के इलाके में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर सड़सठ, महेंद्रगढ़ में उन्नीस सौ सतासी में पड़े सूखे के दौरान किस नहर से पानी दिया गया? भाई महेंद्रगढ़ में सूखा पड़ा था, कब पड़ा? उन्नीस सौ सतासी में। तो किस नहर से पानी दिया गया था? Option number A Khubdu head से, पश्चिमी यमुना नहर से, मेवात फीडर नहर से या जवाहरलाल नेहरू नहर से। उन्नीस सौ सतासी में दोस्तों इस नहर का निर्माण 1967 में हुआ था, सॉरी 1976 में हुआ था, लेकिन पहली बार उन्नीस सौ सतासी में इसमें पानी छोड़ा गया। क्यों छोड़ा गया? क्योंकि सूखा पड़ गया था महेंद्रगढ़ में। उस दौरान क्या है, इसके सूखे को बचने के लिए, महेंद्रगढ़ में सूखे से बचने के लिए इस कनाल की सहायता ली गई थी। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, जवाहरलाल नेहरू नहर, जवाहरलाल नेहरू नहर। नेक्स्ट, साहिबी नदी का कुल अपवाह स्थल कितना है? कहने का मतलब है साहिबी नदी जो है वो टोटल कितना किलोमीटर लंबाई में बहती है? एक सौ अट्ठानवे, एक सौ अड़सठ, एक सौ अठासी या एक सौ अठहत्तर। साहिबी नदी यह है दोस्तों एक सौ अट्ठानवे, एक सौ अट्ठानवे किलोमीटर है इसका टोटल अपवाह स्थल, यानी कि लंबाई इसकी बहने की। नेक्स्ट, हरियाणा में बसई झील कहाँ पर है? बसई झील आया हुआ क्वेश्चन है दोस्तों। बसई झील हरियाणा में किस स्थान पर है? सिरसा, अंबाला, मेवात या गुरुग्राम? यह है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका, गुरुग्राम में। यह मूल रूप से आर्द्रभूमि है दोस्तों और इसे बसई आर्द्रभूमि के नाम से भी जाना जाता है। एग्जाम ग्राम सचिव 2021 में कैसे पूछा गया था क्वेश्चन? हरियाणा में बसई आर्द्रभूमि वाला जिला कौन सा है? बसई आर्द्रभूमि कहाँ पर पाई जाती है दोस्तों? ऐसे क्वेश्चन पूछा गया था। तो कहाँ पाई जाती है? गुरुग्राम के बसई में। नेक्स्ट, सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुई? हरियाणा के अंदर दो नेशनल पार्क्स है, कौन कौन से? सुल्तानपुर राष्ट्रीय पार्क और कलेसर राष्ट्रीय पार्क। कले सुल्तानपुर राष्ट्रीय पार्क कहाँ है? गुरुग्राम में। और कलेसर यमुनानगर में दोस्तों, दो ही है नेशनल पार्क। इनमें से क्या पूछा है? सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुई? ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ इकहत्तर, पीटर माइकल जैक्सन के द्वारा, बी उन्नीस सौ बहत्तर सलीम अली द्वारा, सी उन्नीस सौ बहत्तर पीटर माइकल जैक्सन द्वारा और डी उन्नीस सौ इकहत्तर डॉक्टर सलीम अली द्वारा। दोस्तों ए और सी दोनों सौ दोनों के दोनों पीटर माइकल जैक्सन है, बी और डी सलीम अली है। तो आपसे पूछा क्या है कि इसकी स्थापना कब हुई, सन बताना है, किसने की, वो हमने ब्रैकेट में नाम लिख दिया है। तो यहाँ हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, उन्नीस सौ इकहत्तर डॉक्टर सलीम अली द्वारा राष्ट्रीय उद्यान सुल्तानपुर की स्थापना हुई दोस्तों। और जलीय जीवों के लिए इसे आरक्षित कब किया गया? उन्नीस सौ बहत्तर में। नेक्स्ट, गुरुग्राम विश्वविद्यालय के दोस्तों ये है हरियाणा करंट के क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं अभी पांच क्वेश्चन। गुरुग्राम विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर मार्कंडे आहूजा ने विश्वविद्यालय का ध्येय वाक्य क्या रखा है? जी यू यानी कि गुरुग्राम यूनिवर्सिटी कहाँ पर है? गुरुग्राम में दोस्तों। इसकी स्थापना कब हुई? उन दो दो हज़ार सत्रह में। अभी पूछा क्या है कि उसके कुलपति यानी कि कुलपति कौन है वर्तमान में? डॉक्टर मार्कंडे आहूजा। इसका ध्येय वाक्य क्या रखा है? ऑप्शन आपके सामने है, विद्या जीवनाय न तू जीविकाय, या माँ देवी या देवी माँ फलेसु, या फिर विद्या ओमकार, और डी है क्या? विद्याधन विद्या शक्ति। तो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट आंसर है कि भाई जी यू यानी कि गुरुग्राम यूनिवर्सिटी का जो ध्येय वाक्य है क्या है? ऑप्शन नंबर ए, विद्या जीवनाय न तू जीविकाय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बहत्तर, कोविड वैक्सीन रोल आउट का सफल कार्यान्वयन करने के लिए हरियाणा में कौन सा अभियान चलाया जा रहा है? दोस्तों ऊपर और नीचे दोनों जगह देख लीजिए इस क्वेश्चन को। तो भाई कोविड नाइन्टीन जो है वैक्सीन रोल आउट का सफल क्रियान्वयन करने के लिए हरियाणा में कौन सा अभियान चलाया जा रहा है? ऑप्शन क्या क्या है? Wet run, yellow run, grey run और ड्राई रन। दोस्तों तो इन चारों में जो हमारा करेक्ट ऑप्शन है वो है option number D, wet run नहीं है, ड्राई रन है। देख लीजिए ऑप्शन नंबर डी क्या है? Dry run. Covid nineteen vaccine roll out का सफल कार्यान्वयन करने के लिए हरियाणा में ड्राई रन अभियान चलाया जा रहा है। कौन सा? Dry run, option number D. और दोस्तों ये आपके हरियाणा मुस्कान जो पुस्तक है उसी के अंदर से पूरे क्वेश्चन कवर कराए जा रहे हैं। और जो करंट अफेयर है वो वीकली आपके सामने आती रहेगी, क्वार्टरली आती रहेगी और महीने के लास्ट में भी आती रहेगी। अभी नौ अगस्त को ही इसका, सॉरी दस अगस्त को ही इसका हमने वीडियो डाल दिया है। किसका? Haryana current affair first week अगस्त 2021 का। आप उसे देख सकते हैं। ऐसे ऐसे फैक्ट्स बताए हैं जो कि आगामी जो एग्जाम है उनके अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा ने साल 2020 को किस वर्ष रूप में मनाया? साल 2020 को किस वर्ष के रूप में मनाया है? ऑप्शन नंबर ए सुशासन वर्ष के रूप में, बी आरोग्य वर्ष के रूप में, सी परिवार वर्ष के रूप में या डी कल्याण वर्ष के रूप में। तो दोस्तों इसका हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा सुशासन वर्ष के रूप में मनाया। वर्ष 2020 को किस रूप में मनाया? सुशासन वर्ष के रूप में। देखिए 25 दिसंबर 2019 को सुशासन दिवस के रूप में मनाया गया पहली बार हरियाणा में, और मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के द्वारा घोषणा की गई कि हम हरियाणा वासी वर्ष 2020 को सुशासन वर्ष के रूप में, किसके? सुशासन वर्ष के रूप में मनाएंगे। ठीक है, किसके, कौन से वर्ष को? 2020 को। लेकिन संभलिए, क्वेश्चन नंबर अगला भी आ रहा है। हरियाणा सरकार वर्ष 2021 को किस रूप में मनाने की तैयारी कर रही है? 2020 को कैसे मनाया? सुशासन वर्ष के रूप में। और 2021 को कैसे तैयारी कर रही है, कैसे मनाएंगे? ऑप्शन नंबर ए आरोग्य परिणाम वर्ष के रूप में, बी परिवार परिणाम वर्ष के रूप में, सी कल्याण परिणाम वर्ष के रूप में, और डी है सुशासन परिणाम वर्ष के रूप में। देखिए दोस्तों, जब 73 नंबर क्वेश्चन, हरियाणा ने वर्ष 2020 को कैसे मनाया? सुशासन वर्ष के रूप में, तो 21 कैसे मनाएगा कि इस वर्ष में क्या परिणाम निकला, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, चौहत्तर का ऑप्शन नंबर डी सुशासन परिणाम वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है। कौन सा वर्ष? 2021। नेक्स्ट 75, हरियाणा में स्वास्थ्य विभाग को सुशासन दिवस 2020 पर कितने पुरस्कार मिले? सुशासन दिवस 2020 पर हरियाणा को चार पुरस्कार मिले हैं दोस्तों। कौन से चार? किस किस फील्ड में मिले हैं? पहला मिला है यूनिवर्सल टीकाकरण कार्यक्रम के लिए, दूसरा ई संजीवनी ओपीडी के लिए, तीसरा आशा वर्कर्स का डोर टू डोर सर्वे के लिए, और चौथा है दोस्तों आयुष्मान योजना के लिए। ये चार है जिनके लिए हरियाणा को सुशासन दिवस 2020 पर पुरस्कृत किया गया दोस्तों। नेक्स्ट, ये हमारे आज के 25 क्वेश्चन कवर होते हैं। अभी होता है फास्ट 15 रिवीजन। कौन सा? फास्ट 15 रिवीजन। देखते हैं आपने इस एक वीडियो के दौरान कितना सीखा। हमारा ध्येय क्या है? हमारा मेन ध्येय है कम से कम टाइम, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन। ओके, हरियाणा में प्रेम निवासिया का नीली कोठी कहाँ पर है? करेक्ट आंसर दीजिए। रोहतक में। कहाँ है दोस्तों? रोहतक में। किसका निवास स्थान? सर छोटू राम जी का। किसका? सर छोटू राम जी का। ओके, जन्म कब हुआ था इनका, सर छोटू राम जी का? हाँ जी, सर छोटू राम जी, इनका जन्म 1881 में हुआ था। मृत्यु कब हुई? 1945 में हुई। नेक्स्ट, हरियाणा में बलवान केरड़ी की हवेली कहाँ पर है? Correct answer is Hodal Palwal में। कहाँ है? होडल में। बलवान केरड़ी की हवेली कहाँ है? होडल में। नेक्स्ट, शरणवत किसका प्राचीन या पुराना नाम है? तो शरणवत किसका पुराना नाम है? करेक्ट आंसर, दो सेकंड आपके लिए। हाँ जी, कुरुक्षेत्र का। किसका है? कुरुक्षेत्र का। नेक्स्ट, हरियाणा का स्वर सम्राट किसे कहा जाता है? हरियाणा का स्वर सम्राट किसे कहा जाता है? Correct answer is option number C, Pandit Jasraj. Very good, आपने अच्छा स्कोर कर रहे हो, वेरी गुड। नेक्स्ट, राज्य गठन के दौरान विधानसभा की कुल सीटों की संख्या कितनी थी? हरियाणा गठन के समय विधानसभा सीटों की कुल संख्या कितनी थी? दोस्तों उन्नीस सौ सड़सठ में इक्यासी हो गई, उन्नीस सौ सतहत्तर में नब्बे हो गई और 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 2026 में इनकी संख्या हो जाएगी 126 हरियाणा विधानसभा सीटों की। ठीक है, कब हो जाएगी? 2026 में। लेकिन ये बोल रहा है गठन के समय कितनी थी? ऑप्शन नंबर ए चौवन थी। नेक्स्ट, हरियाणा का प्रथम तेल शोधक कारखाना कहाँ कौन सा है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों डी, बाहुली गांव पानीपत। स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ अट्ठानवे में। नेक्स्ट, हरियाणा में कितने किलोमीटर के दायरे में एक संस्कृत मॉडल स्कूल खोला जाएगा? एक संस्कृत मॉडल स्कूल कितने किलोमीटर के दायरे में खोला जाएगा? Correct answer is option number A, दस किलोमीटर के दायरे में। प्राथमिक स्कूल 1.13 किलोमीटर, यानी कि पांचवीं तक की कक्षा के बच्चे, इससे ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे। नेक्स्ट, आठवीं तक की कक्षा के बच्चे 1.52 किलोमीटर, इससे ज़्यादा दूर पढ़ने के लिए नहीं जाएंगे। हरियाणा गवर्नमेंट स्कूल प्रोवाइड करवाती रही है, लेकिन नेक्स्ट भविष्य में करवाएगी कोई गारंटी नहीं है। क्यों? पीआरटी की, जेबीटी की वैकेंसीज नहीं आ रही हैं। दुनिया भर के जो प्राथमिक स्कूल हैं उनको बंद किया जा चुका है। तो दोस्तों जब बंद किया जा चुका है तो गांव कितने हो गए हैं? 2011 के अनुसार 6841। और अभी अगर हम बात करें उस समय ग्राम पंचायत कितनी थी? 6212। और वर्तमान में ग्राम पंचायत कितनी है? 6318। ठीक है, तो इस हिसाब से गांव भी बढ़ रहे हैं, ग्राम पंचायत भी बढ़ रही है, तो स्कूल घट रहे हैं। तो क्या इन फ्यूचर स्कूल होंगे 1.13 किलोमीटर पर? नहीं होंगे। ओके, नेक्स्ट, हरियाणा में निम्न श्रेणी का लोहा किस जिले में पाया जाता है? निम्न श्रेणी का लोहा हिसार में नहीं पाया जाता। कहाँ पाया जाता है? भिवानी के तोशाम में पाया जाता है। नेक्स्ट, हरियाणा का सबसे बड़ा नेशनल हाईवे कौन सा है? एनएच कौन सा है हरियाणा में सबसे बड़ा? करेक्ट आंसर इज, अगर ऑप्शन में ना हो तो डी, अगर ऑप्शन में एन एच नाइन दिया हो तो ए, क्योंकि पहले इसका नाम क्या था? एन एच टेन था। अभी कितना, क्या नाम है? एन एच नाइन। लंबाई कितनी है? दो सौ छियासी किलोमीटर। कहाँ से कहाँ? दिल्ली से स्टार्ट होता है, बहादुरगढ़ हरियाणा का, वहां से एंट्री करता है और कहाँ तक चला जाता है? सिरसा के डबवाली तक। ओके, नेक्स्ट, किस मृदा को उदासीन मृदा कहा जाता है? कौन सी मृदा है जो कि उदासीन मृदा है, जो कि कोई रिएक्शन नहीं देती है? यह है लाल चेस्टनाइट मृदा। कहाँ पाई जाती है? यमुना नगर में। नेक्स्ट, महेंद्रगढ़ में उन्नीस सौ सतासी के पड़े सूखे के दौरान किस नहर से पानी लिया गया? जवाहरलाल नेहरू नहर से लिया गया। नेक्स्ट, हरियाणा में बसई झील कहाँ पर है? दोस्तों बसई झील कहाँ है? गुरुग्राम में। और इसे आर्द्र क्या बसई आर्द्र भूमि के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट, सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुई? भाई ये स्थापना हुई 1971 में। किसने? डॉक्टर सलीम अली के द्वारा। और करंट के भी दो क्वेश्चन हैं। हरियाणा ने साल 2020 को किस वर्ष के रूप में मनाया? साल 2020 को किस वर्ष के रूप में मनाया? करेक्ट आंसर इज स्वशासन वर्ष के रूप में। और 2021 को किस वर्ष के रूप में मनाने की तैयारी कर रही है? सुशासन परिणाम वर्ष के रूप में। दोस्तों हमने 25 क्वेश्चन किए, 15 का सुपर फास्ट रिवीजन भी कर लिया। इसी तरह से आगे बढ़ते रहेंगे, ठीक है। थोड़ा टाइम ज़्यादा क्वेश्चन विद रिवीजन। ओके, आने वाले फ्यूचर के जो वीडियोज होंगे उनके हम कोशिश करेंगे कि उनके अंदर एनिमल हस्बेंड्री कृषि को भी डाला जाए, दो चार क्वेश्चन। ओके दोस्तों, WhatsApp number eight seven two seven zero nine zero three zero eight आपके सामने है। अगर कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत, कोई सुझाव, कोई क्वेश्चन, कोई आंसर, कुछ भी जानना चाहते हैं तो आप जान सकते हैं। और ये है आपकी हरियाणा मुस्कान पुस्तक, जिसके अंदर से हम सब कुछ पढ़ा रहे हैं, जो कि मार्केट के अंदर यानी कि रेवाड़ी, गुरुग्राम, झज्जर, रोहतक में अवेलेबल है बुक डिपोट पर। अगर फिर भी आपको नहीं मिल पाती है, आप दूसरे ज़िले के हैं, तो आप व्हाट्सएप के थ्रू या अमेजन पर मंगा सकते हैं। अमेजन पे क्या सर्च करेंगे? Haryana Muskaan, H A R Y N A M U S K double A N search करेंगे, बुक आपके सामने होगी। बुक का फोटो कैसे होगा, ये वाला। ओके दोस्तों, विद इन टू या थ्री डेज आपके पास पहुंच जाएंगे। ओके दोस्तों, थैंक यू. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ रहे, आप स्वस्थ रहें।